भगवान की मौत, विजयदान देथा। मारवाड़ में बादल बरखा का अभाव तो निश्चित है, लेकिन रेगिस्तान की इस धरती पर लोक कथाओं, लोक गीतों, लूर फागण, पहेलियां और कहावतों की इफरात है। और ये बरसों पुरानी बात है कि नौकुंटी मारवाड़ के किसी गांव में तीड़ा नाम का एक ब्राह्मण रहता था। निपट अकेला, गोबर माटी से लीपी हुई झोपड़ी, खारिये से छाई हुई, घास की टाटी, झोपड़ी में न चूल्हा न चौकी न तवा न हांडी, पानी की एक मटकी, माटी का ढक्कन और माटी का ही लोटा, ईकड़ से बनी खटिया, राली गुदड़ और एक दो खेस, एक धोती कुर्ता खूंटी पर टंगा हुआ और एक पहना हुआ, सांगानेरी साफा, जाति से बामन, पर लिखने बांचने का नाम नहीं, एकदम ठोठ। ज्ञान और विद्या के नाम पर बस कुछ नदियों और पर्वतों का नाम जानता था। अल सवेरे उठते समय और रात को सोते समय होठ फरफरा कर पांच सात नाम गुनगुना लेता और खुश हो जाता। नितांत भोला और अधबावला सा, न किसी की हरी में और न किसी की भरी में, लेकिन शकुन वकुन के लिए नामजद। किसी शुभ कार्य के लिए आस-पास के गांव या दिसावर जाने वाले लोग उसके लिए इच्छुक रहते। वो बात शुरू करने के पहले मुस्कुराता और बाद में भी मुस्कुराता, इसलिए उसके भूखे अगाए का किसी को पता न चलता। वो भूखे पेट भी मुस्कुराता और भरे पेट भी मुस्कुराता। वक्त सर नहाने का तो जैसे उसने संकल्प लिया हुआ हो। जब पाला जमे जैसी सर्दी में भी नहीं चूकता, तब ग्रीष्म या बरसात के मौसम में तो चूकने का सवाल ही नहीं। पूस के महीने में फकत एक कुर्ता ही पर्याप्त होता। कई बार बोरिए यानी कपड़े के बटन लगाना भी भूल जाता। उसकी दृष्टि में भीख से बेहतर न तो धन था, न धर्म और न ही तीर्थ। दूर या नजदीक सभी गांव वाले उसे सुदामा का अवतार मानते, पर कृष्ण भगवान ने तो एक बार जन्म लेने के बाद किसी दूसरी मां की कोख धारण नहीं की। भूख का कच्चा होते हुए भी वो इच्छा होती तो भीख मांगता, वरना जंगल के फल फूलों से काम चला लेता। एक बार संजोग से बात ऐसी बनी कि गांव का फलसा पार करते ही उसे घबराया हुआ सा एक कुम्हार सामने मिला। पा लागन किए बिना ही वो कहने लगा कि रात का खोया हुआ गधा अभी तक घर नहीं लौटा। चारों तरफ ढूंढ ढूंढ कर मैं तो हैरान हो गया, कहीं पता नहीं चला। मेरे लिए हाट मानो तो यही गधा और व्यापार मानो तो यही और तिजोरी मानो तो भी यही गधा है। कैसी आफत हुई, अब क्यों कर छोरू टींगर पालूंगा। कुआं बावड़ी करने के सिवा कोई दूसरा चारा नहीं। पंडित की मुस्कुराहट उसे घाव पर नमक जैसी लगी। उलाहना देते हुए रूखे सुर में बोला, पंडित जी तुम्हें ऐसा सनकी तो नहीं समझा था। मेरी तो सारी जमा पूंजी उजड़ गई और तुम बैठे हंस रहे हो। पंडित के होठों पर तो सदा मुस्कान ही दमकती थी, किसी से उधार तो लानी नहीं थी। मुस्कुराते हुए उसने पूछा, इस बाईं टेकरी के पीछे देखा कि नहीं? कुम्हार तनिक आश्वस्त हुआ, तेजी से जवाब दिया, नहीं पंडित जी, वहां बेकार क्यों चक्कर काटता? मेरे गधे ने इस टेकरी की ओर कभी मुंह ही नहीं किया। भोले बामन की मुस्कान कुछ और बढ़ गई। बोला, अरे बावले, गधों का क्या भरोसा, चिंता मत कर। एक गधी के आगे पीछे उसे फुसलाता हुआ शायद वो तेरा ही गधा होगा। जा, जल्दी जा, भाग। मस्ती मारते मारते कहीं दूर भटक गए तो दूना चक्कर पड़ेगा। पंडित जी के सुहाने बोल सुनकर कुम्हार को तो जैसे नया जीवन मिला हो। इस बार पंडित जी के होठों की उजली मुस्कान उसे बादलों के बीच दमकती बिजली सी महसूस हुई। बच्चे के उन्मान मुट्ठियां भींच कर हवा की गति से उड़ा, सो गधे के पास पहुंचकर ही रुका, मानो प्रत्यक्ष भगवान के दर्शन हुए हों। बार बार पीठ सहलाने पर ही उसे एतबार हुआ कि सचमुच उसका गधा उसे मिल गया है। उसने तो बिल्कुल ही आस छोड़ दी थी। दूसरे ही क्षण वापस सुध बुध लौटते ही उसने अदेर गधे पर सवारी गांठी और तबड़क तबड़क पंडित जी के पास आकर प्रणाम उमंग के उछाह में इस तरह उतरा जैसे विमान से उतरा हो। चरणों में दंडवत प्रणाम करके कहने लगा, आज पता चला कि आप बामन की योनि में साक्षात परमेश्वर हैं, परमेश्वर। आपकी नजर के आड़े न अरावली पर्वत आता है न सुमेरु। बामन की एक सनक और भी थी कि बिरुद के नाम से उसको भारी चिढ़ थी। कुम्हार की प्रशंसा उसे बड़ी अटपटी लगी, फिर भी होठों की मुस्कान मिटी नहीं। साफ मना करते हुए कहा, अरे नहीं रे प्रजापत, ये बात जहां से भी उठी एकदम गलत है। पहाड़ तो बड़ी बात, मुझे तो हथेली के पार भी दिखाई नहीं देता। राह चलते तेरा गधा दीख पड़ा तो उसका ठिकाना बता दिया। कुम्हार झटके से खड़ा हुआ, हाथ जोड़कर कहने लगा, बुरा माने तो हजार बार मानना, पर मैं आपकी सरासर झूठी बात नहीं मानूंगा। जो अपने आप को अवतार या भगवान मानता है वो भगवान नहीं, ठग है, धूर्त है। पर आपकी तरह जो इनकार करता है वही सचमुच भगवान है। उसकी भोली बात सुनकर बामन को हंसी छूट गई। चारों तरफ इधर उधर देखा, शायद किसी पेड़ पर कोई फल फूल नजर आए तो पेट की वेदी में थोड़ा होम कर ले। फिलहाल तो झड़बेर या खिरनियों से ही चेप चाप कर लेगा, भीतर तो जैसे लपटें सुलग रही हों। फिर कुम्हार की तरफ एक टक घूरते हुए बोला, बावला कहीं का, क्यों खामखा बातें छौंक रहा है? भूख की वजह से मेरी तो आंतें कुलबुला रही हैं और तुझे मजाक सूझ रहा है। ये भगवान भगवान तो भूत हैं, भूत, भरम के भूत। मैंने पुख्ता पड़ताल कर ली है, अब तू न माने तो मैं क्या कर सकता हूँ? अपनी अपनी समझ है।
आज पहली बार किसी मनुष्य बंदे को अपने मन का सच्चा भेद बताया है। गधे का लंबा चौड़ा ललाट सहलाते हुए वो कहने लगा, अब आप चाहे जितनी घुमा फिरा कर बात कर लें, मैं मानने वाला नहीं। क्यों? भगवान को कब भूख लगती है? वो तो केवल वासना के भूखे हैं, वासना के। अपने देश में मंदिर और प्रसाद की क्या कमी? उनकी वासना ही बेसुमार है। एक कदम भी आगे नहीं जाने दूंगा। चलिए मेरे साथ। गांव वालों को आपका प्रत्यक्ष पर्चा बताए बिना मुझे चैन न मिलेगा। इतना कहकर उसने भला सोचा न बुरा। पंडित जी की कलाई पकड़कर उन्हें खींचता हुआ गांव की राह ले चलने लगा। भोले बामन ने आगे कुछ भी विवाद नहीं किया। मुस्कुराता हुआ चुपचाप उसके साथ रवाना हो गया। इस अचीते कौतुक की वजह से भूख की आंच कुछ देर के लिए वो बिसर गया और कुम्हार के चेहरे की ओर देखते हुए बोला, अब मेरा हाथ तो छोड़, भागूंगा नहीं। लोग समझेंगे कि चोरी करते पकड़ा गया हूं। गधे वाला कुम्हार आस पास के गांव में भजनों की खातिर मशहूर था। मुस्कुराते हुए कहने लगा, इसमें कुछ भी बुरी बात नहीं। भगवान तो आदिकाल से ही लीला रचते आए हैं। कृष्ण कन्हैया तो चोरों के भी उस्ताद थे, पर अब उन्हें चोर कौन मानता है। तीड़ा बामन बेजा के धर्म संकट में फंस गया। ऐसा पता होता तो गधे का ठिकाना ही नहीं बताता। कदाचित गधी का साथ छूटने पर ये गधा मन ही मन गालियां दे रहा हो और शायद गधी का शाप भी उसका पीछा कर रहा हो। गांव के बिरछ और बाड़े नजर आते ही गर्दभराज ची भौं ची भौं करने लगे। कुम्हार के पांव पर तो जैसे चींटियां रेंग रही हों कि कब बस्ती के बीच पहुंचे और कब आंखों देखे चमत्कार की बात सबको बताए। इस धरती में अब भी ऐसे बीज बचे हुए हैं। उस कुम्हार के एक सौतेला बड़ा भाई था। वो नियाव, चाक, माटी, लीद और गधे के अलावा अन्य किसी धर्म या किसी देवी देवता को नहीं मानता था। छोटे भाई की तरह उसने न तो अपने गले से किसी भजन या हरजस का उच्चारण किया, न किसी जागरण में झींझे बजाकर रत जगा ही किया। पंडित जी को बड़े भाई की झोंपड़ी के पीछे खड़ा करके वो खोए गधे को हाँकता हाँकता कच्चे पक्के भासन गढ़ता भांगता गलियारे से मुड़ा ही था कि अचानक पीठ फिराकर तीड़ा बामन को हिदायत देते हुए उसने कहा, यहीं खड़े रहिएगा, अभी वापस आता हूं। उसने कुछ विवाद नहीं किया। हतप्रभ सा झोंपड़ी के पीछे खड़ा रहा। अकस्मात उसके कानों में सोगरे पोने की थप-थप सुनाई दी। भला इससे बेहतर कौन सा सुरीला साज हो सकता है और इससे बढ़कर दूसरा भजन क्या हो सकता है। भीतर की समूची चेतना केवल कानों के बीच स्थिर हो गई। अंगारों पर सिकते सोगरों की भीनी भीनी सौरभ का कैसे भी अग्गर धूप की सुगंध मुकाबला नहीं कर सकती। बिल्कुल ठोठ होने पर भी उसे दस तक की गिनती याद थी।
एक से छह तक की गिनती में जाने दुनिया भर के समस्त अंक समा गए हों। फिर तो उसने खूब ही कान लगाए और थप थप का अनहद संगीत सुनने में नहीं आया। यदि इस वक्त कोई मनुष्य ताजा ताजा एक ही सोगरा ले आए तो वो उसके लिए भगवान से कम नहीं होगा। उस आधी अधूरी समाधि के बीच अचानक ये क्या कौतुक हुआ? जय जयकारों की गूंज से मानो कानों के पर्दे ही फट जाएंगे। गधे वाला कुम्हार सबसे आगे था। उसके गले में जय जयकारों का नाद नहीं समा रहा था। टाबर टूबर बूढ़े ठाणे मनुष्यों के साथ औरतें भी कम नहीं थीं। कुम्हार की घरवाली तो माटी के धूप दान में जोत तक करके ले आई। जब उसके चरणों में धूप दान करने लगी तो तीड़ा बामन को चेत हुआ। चौंक कर एकाध कदम पीछे सरक गया और हकलाते शब्दों में कहने लगा, भले मानुसों, ये क्या कर रहे हो? इसके बजाय तो मेरे सर पर जूते फटकारते तो अच्छा था। कुम्हार की पत्नी बोली, ऐसा चमत्कार सुनने पर सारा कबीला आपकी जितनी आरती उतारे कम है। सच मानिए। तीड़ा बामन को लगा कि उसकी वाणी के बोल इधर उधर चिपक गए हैं, आसानी से बाहर नहीं निकलेंगे। जीभ को जस तस काबू में करके कहने लगा, देखो, मैं सपने में भी झूठ नहीं बोलता, इसमें मेरा कोई चमत्कार नहीं है। टेकरी के पीछे मैंने अपनी आंखों से गधे को देखा और मालिक के पूछने पर उसका ठिकाना बता दिया, जो कि एक बालक भी बता सकता है। इसमें क्या चमत्कार? गधे का मालिक आगे बढ़कर हाथ जोड़कर कहने लगा, यही तो ईश्वर की असली पहचान है कि वो अपने आप को चींटी से भी छोटा मानते हैं। अपने ही मुंह से अपना विरुद्ध बखाने तो दुनिया इतनी भोली नहीं है कि ईश्वर के समान उसका आदर करे। ऐसे अचीते कौतुक के बीच बेचारी भूख तो अपना अस्तित्व बिसर ही गई। तीड़ा बामन की समझ में कुछ नहीं बैठा कि अब क्या करे और क्या न करे, और ऐसी बुद्धि उसमें थी भी कहाँ। वो तो एक बच्चे के नाई अबोध था। उम्र के हिसाब से मुटियार हुआ तो क्या हुआ, अजोगती आफत में कैसा फंसा, माथे में जैसे अनगिनत चींटियां रेंग रही हो। चारों तरफ भीड़ बढ़ने लगी सो बढ़ती ही गई। अकस्मात गधे के मालिक का बड़ा भाई कब भीड़ के बीच आकर खड़ा हो गया किसी को कुछ पता नहीं चला। सब अपना अपना होश भूले हुए थे, कौन किसका ध्यान रखता। वो भीड़ को धकेलता हुआ आगे बढ़कर जोर से गरजा, मज्ज दोपहरिया में ये क्या तमाशा लगा रखा है? अब यदि मन में भी किसी ने जय जयकार कहा तो मुझसा बुरा कोई ना होगा। आंखों से परखे बिना मैं कोई बात नहीं मानता। बौड़म भाई के मुंह से निराधार पर्चे की गप सुनकर मेरे कानों में तो जैसे चिंगारियां चटक रही हों। इस खातिर सामने पुरसी हुई थाली छोड़कर बाहर आना पड़ा। यदि तीड़ा बामन मेरी झोपड़ी में अभी अभी बनाए गए सोगरों की गिनती बता दे तो इस चमत्कार को मानूं।
कुछ गहरा विचार किए बिना ही उसके होठों से अदेर सच्ची बात उछल पड़ी। छह, फकत छह सोगरे। उसके कानों में जैसे पटाखा छूटा हो, पर अब क्या हो सकता था? मुंह से निकले बोल पर आए। अब इस कौतुक का अंत नहीं आने वाला। चंचल जीव ने कैसी दुश्मनी बरती। चरखी के दांतों में फंसने पर छुटकारा पाना मुश्किल है, पर आफत की इस बेला में भी मुस्कान ने उसका साथ नहीं छोड़ा। आगे कुछ भी बात सुने जैसा धीरज बड़े भाई के आसपास कहीं फटका ही नहीं। तीड़ा बामन के मना करते करते भी वो भागकर झोपड़ी के भीतर गया। सोगरे गिनकर उतनी ही तेजी से बाहर आया और पूरी ताकत से जय जयकार करते हुए उसने बामन के चरणों में दंडवत प्रणाम कर दिया। जलता हुआ धूपदान हाथों में उठाकर तीन बार उसकी आरती उतारी। फिर तो बस छोटे भाई के पांव में तो घुंघरू ही बंध गए। बगलें नचाता हुआ जोर जोर से जय जयकार करने लगा, सो रुका ही नहीं। दोनों भाइयों का ऐसा जोश देखकर ढोली क्यों पीछे रहता। ढोल का डंका सुनते ही तमाम भीड़ नाचने लगी। जय जयकारों की गूंज से आकाश कुछ नीचे हुलस आया। आस्था, उच्छ्वास और उमंग के उस माहौल में जैसे कुदरत भी साथ जुड़ गई। घबराया हुआ तीड़ा ब्राह्मण इधर उधर झांकने लगा। ऐसा बेजा तो सपना भी बुरा। सो वो खुली आंखों से ये हादसा देख रहा है और सुन रहा है। कैसी भी भूख और कैसे भी दुख में वो कभी विचलित नहीं हुआ, पर हवा को चीरती इन जय जयकारों और धूपदान की लपटों को वो झेल नहीं सका। ऐसे जीने की अपेक्षा तो मौत भी बुरी नहीं। जन्म जन्म की भूख और गरीबी कोई लांछन नहीं है, पर ऐसे निराधार यश और मिथ्या विरुद्ध से बढ़कर पाप या अकर्म और क्या हो सकता है। मुंह छिपाने या पस्त होने से इसका निवारण होना नहीं है। आज उसे पहली बार बेहद दुख हुआ कि बामन के घर जन्म लेकर अगर वो ज्ञानी होता तो इस बौराई भीड़ को घड़ी सवा घड़ी मगजमारी करके अवश्य मना लेता। फिर भी उसके वश रहते वो कोई कसर नहीं रखेगा। अब झूठ के तो पांव नहीं होते, तब वो कितनी दूर चल पाएगा। बड़ी टेढ़ी Paheli में बामन उलझ गया। उस आधी अधूरी तंद्रा या मूर्छा के बीच उसे ऐसा महसूस हुआ मानो बिना खाए ही उसकी भूख मिट गई हो। अब तो ये झमेला सुलझाने पर ही भूख की चिंता करेगा। भूख की चिंता के मुकाबले इस झूठे यश की चिंता हजार गुना ज्यादा है। जादू टोने जैसी कोई असरदार बात कहने के लिए वो भीतर भीतर छटपटाने लगा, पर वैसा एक शब्द भी उसके मन ना उपजा। मगर गधे वाले कुम्हार के सौतेले भाई की जबान पर शब्दों की भरमार थी। भीड़ की चकचक को रोकते हुए वो कहने लगा, अल सवेरे भूखे पेट ही अपने खेत में झाड़ जंखाड़ निकालने पहुंच गया था।
भूत की नाई बेशुमार मेहनत की, सो एक भी झाड़ी छोड़ी नहीं। मेहनत का भूख के साथ जितना मेल होता है उतना आलस्य के साथ नहीं होता। घर के फलसे पर पहुंचा तब तक आंखों के सामने अंधेरा छाने लगा। चूल्हे के पास बैठकर आग का करिश्मा टुकर टुकर देखने लगा। खुद धू धू करके सुलगती है, पर दुनिया के पेट की दाज बुझाती है। अपने जलने की कतई परवाह नहीं करती। हम तो चिंगारी के चिपकने से ही हाथ झटकने लगते हैं, जैसे ततैये ने डंक मारा हो। इस सोच विचार के दौरान मेरी आंखों के सामने सोगरे पोए और सेके गए, पर मुझे कुछ नहीं पता, और झोंपड़ी के बाहर खड़े तीड़ा ब्राह्मण ने सही गिनती बता दी। अब इसे सहदेव माने, अवतार माने या प्रत्यक्ष भगवान। अब भगवान के कोई सींग पूछ तो होते नहीं, वो तो मनुष्य के बहाने ही लीला रचता है। मैं तो खुद चकित रह गया, भूख जाने कहाँ बिला गई, कुछ होश हवास ही नहीं रहा। ऐसे मनुष्य के एक बार भी दर्शन हो जाएं तो बरसों तक भूख नजदीक होकर नहीं फटकती। इतने में अध बावले बामन ने दोनों हाथ उठाकर रुकने का इशारा किया तो बड़े भाई को रुकना ही था। भगवान का कहा भला क्यों कर टालता। लोगों ने साफ साफ देखा कि अवतार के अधरों पर मुस्कान समा ही नहीं रही। वैसी पवित्र मुस्कुराहट तो आज से पहले किसी मनुष्य बंदे के होठों पर दिखलाई ही नहीं दी। सुगंभीर स्वर में वो कहने लगा, आप लोग माने न माने, मैं स्वयं तो सच्ची बात जानता हूं ना कि तीन दिन भूखा रहने से मैं पूरी तरह से पस्त हो गया था। अचानक झोंपड़ी के भीतर सोगरे पोने की थप-थप सुनने पर मेरे कानों की श्रवण शक्ति चौगुनी बढ़ गई। यदि उस वक्त झोंपड़ी के भीतर तुस भी गिरता तो मैं उसकी भनक भी सुन लेता। मुझे लगा कि उस वेला में मैं बहरा भी होता तो वो सुमधुर थपाथप मुझसे छुपी न रहती। या तो बचपन में बच्चों को माँ की थपकियां मीठी लगती हैं, या उस समय मुझे बिना शब्दों का वो गीत अत्यधिक मीठा लगा। पर अब मेरे लिए भूख के बजाय इस झूठे हुड़दंग को मिटाना जरूरी हो गया है। जब तक मेरे मन की सच्ची बात कबूल नहीं करोगे तो बिना संथारा लिए मेरे प्राण छूट जाएंगे। मेरे ख्याल से तो अब तक आपका भ्रम बिल्कुल मिट जाना चाहिए कि उस बेला जबरदस्त भूख से पस्त होकर मैंने एक एक सोगरे की गिनती की थी, सो मुझे पता था। बड़े भाई ने बीच ही में टोकते हुए जोर से कहा, उस वक्त मुझे आपसे कम भूख नहीं थी, फिर मेरे अंतस की सच्चाई का क्या होगा? सारा इलाका जानता है कि पुराने शास्त्रों के पंडित मुझे समझा समझा के हार थके, पर मेरे नास्तिक स्वभाव की कोर भी खंडित नहीं हुई और न उसमें कभी कोई दरार ही पड़ी। फकत आज ही मेरे मन में आस्था जागी है और आज ही आप उस पर कालिख पोतना चाहते हैं। क्या हम इतने लोगों के मन की सच्चाई से आपके इकलौते मन की सच्चाई बढ़कर हो गई? ये तो न्याय संगत बात नहीं है। मेरी आस्था मिटाने से आपको क्या हाथ लगेगा?
तीड़ा बामन के दिल में कसमसाती नई समझ का पैंदा आ गया तो उसे अदेर कुछ भी जवाब नहीं सूझा, लेकिन उसकी मुस्कान रंच मात्र भी फीकी नहीं पड़ी। उस अचीती आफत के बावजूद उजली होते हुए भी लोगों को उस मुस्कुराहट की रंगत कुछ बदली बदली सी नजर आने लगी। जब दोनों तरफ मौन पसर गया तो ठिकाने के सेठ की ओजरी में बिजली की कड़क गूंजी। जय जयकारों की होड़ मची देखी तो वो भी चुपचाप तीड़ा बामन के पास आकर खड़ा हो गया। सारा विवाद उसने ध्यानपूर्वक सुना। बड़े भाई की ओर एक कदम बढ़ा करके कहने लगा, आस पास के सब लोग जानते हैं मेरा नौलखा हार चुराए हुए कल पूरे तीन महीने हो जाएंगे। रजवाड़े के चोरों की हड्डियां बजाई गईं, लेकिन हींग की गरज भी सरी नहीं। ठाकुर साहब और राजा जी तक ने कोई कमी ना रखी, पर चोर का पता न लगा, सो न लगा। जानता हूं कि गधे का पता और सोगरों की गिनती बताने की अपेक्षा ये बहुत टेढ़ा पहाड़ा है। यदि नए अवतार ने हार की चोरी का पता लगा लिया तो हार के साथ ग्यारह सौ मोहरे भेंट चढ़ाऊंगा। सात दिन की मोहलत देता हूं, पता नहीं पड़ने पर सारी कलई उघड़ जाएगी। अब हवेली ले जाकर चांदी के थाल में अपने हाथों परहेजगारी करूं, तब जाकर मन को शांति मिले। कहां कहां किस किस छोटे मोटे देवी देवताओं को धोख देकर मानता नहीं बोली, लेकिन सब अकारथ। बिगड़े जमाने की नाई आज के देवी देवताओं की कुछ भी साख नहीं रही। बात नौलखे हार की नहीं है, पुरखों की प्रतिष्ठा का रोना है। यदि मेरे अपने दुर्भाग्य की वजह से हार न भी मिला, तब भी तीड़ा बामन को एक जून भी भूखा न रहने दूंगा। अब कहीं इतनी देर बाद तीड़ा के बावजूद उसके हृदय में चेतना जागी, तरह तरह की बातें उपजने लगी। मैं ब्राह्मण होते हुए भी एकदम ठोठ हूं, ये बात तो किसी से छिपी नहीं। मेरे जन्म के एक बरस बाद ही मेरे माँ बाप समा गए। विधवा बुआ ने बकरी का दूध पिला पिला कर मुझे पाला पोसा। अनाथ, अनपढ़ और गरीब बामन को भला अपनी बेटी कौन देता। समझ बूझ लायक उम्र होते ही जाने क्यों मेरे मन में सनक सूझी कि भीख मांगकर ही गुजर बसर करूंगा। आज दिन तक मुझे इस भेद का सुराग नहीं लगा। भीख मिले तो ठीक, ना मिले तो ठीक। जस तस उम्र बढ़ने लगी, मैं भूखा रहने का आदी हो गया। उससे मेरी आत्मीयता जुड़ती गई। जैसा तैसा भी मेरा जीवन है, मैं पूरी तरह से उसमें रच पच गया हूँ। कभी दूसरे जीवन की चाह नहीं की और करूंगा भी नहीं। तीड़ा बामन के आखरों की जमा पूंजी रीतने लगी तो वो गर्दन घुमाकर इधर उधर देखने लगा, मानो हवा से उधार मांगने की निर्वाक मंशा दर्शा रहा हो। भीड़ में खड़ा हर व्यक्ति पूरे उत्साह से उसकी बातें सुन रहा था, मानो किसी पहुंचे हुए संत के प्रवचन गुन रहा हो। अजाने ही उसका जोश उमड़ा।
छोड़े हुए आखरों का सिरा पकड़कर आगे कहने लगा, आप लोग माने न माने, मैं अगली योनि में भी इसी जीवन की कामना रखता हूँ। भीड़ में सुगबुगाहट मचली। ज्यादातर लोग मन ही मन मुस्काए, मगर मुंह से बोलकर किसी ने भी प्रतिवाद नहीं किया। वो सोचने लगा कि चुप रहने से मेरी बात बनेगी नहीं। उसके होठ स्वतः हरकत में आए। गाछ बिरछ, झाड़ जंखाड़ और पंछी जानवर जिस तरह जीते हैं, मैं मनुष्य होकर भी उसी तरह जीना चाहता हूँ। मेरे ठस मगज में ऐसी सनक क्यों झिली, मैं आज तक इसका मायना नहीं समझ सका। लेकिन अपने गांव और आसपास के इलाकों में मनुष्य का ढर्रा देखते देखते मेरे भीतर अजाने ही ऐसी विरक्ति पसरती गई कि इस तरह जीने में कुछ तुक नहीं है। फिर भी मैंने आत्महत्या जैसी अधम बात सपने में भी नहीं सोची और ना ही कभी मरने को जी चाहा। अपने जैसे तैसे दड़बे में मैं पूरम पूर मगन हूँ। मुझे न तो सेठ जी का हार चाहिए, न ग्यारह सौ मोहरें, और न किसी मेहर मया के आसरे मैं दो जून पेट भरना चाहता हूँ। मुझे ऐसा कोई घर आंगन नजर नहीं आता जिसके कुठले में कुदाना ना हो। जहर के बजाय मुझे कुदाने का डर ज्यादा लगता है। अब तो भीड़ की अंतड़ियों में उलझी मुस्कुराहट होठों पर आकर ही रहेगी। कब तक धीरज धरे? ऐसी बोराई बातें तो भीड़ को पहली बार सुनने में आई थीं। कुछ न कुछ सार या तत्व तो नजर आता है। सभी एक दूसरे का मुंह जोने लगे। यदि सचमुच ही अवतार हुआ तो बहुत बुरा बिताएगा। सुनने में तो एक दमड़ी भी खर्च नहीं होती, तब सुनने में हानि क्या है? गधे का पता बताने और सोगरों की गिनती के लिए झूठी बातें तो नहीं बघारी। कोई दूसरा ठग या धूर्त होता तो बस्ती के भरम का जाने कितना लाभ उठाता। बेचारे बामन के ठोठ मगज में कुछ दूसरी चाल तो सूझी नहीं। बोलता है तो बोलने दो। तीड़ा बामन अब तक सुध बुध बिसरा हुआ था। सेठ जी की ओर नजर गड़ाकर कहने लगा, जब कुदरत मुझे भी भूख का लफड़ा इनायत करने से नहीं चूकी तो कभी कभार किसी खरे मनुष्य के अन्न से या ज्यादातर कुदरत की रसोई से जस तस गुजर बसर कर लेता था। आज उससे भी छुटकारा मिला। उम्र में पहली बार आज ही झूठी प्रसिद्धि की बेड़ियों में फंसा हूं। सो सेठ जी का हार नहीं मिलने पर आप सबकी आंखों के सामने उजागर हो जाएगा कि मैं निपट मामूली इंसान हूँ। मुझमें कोई खास बात नहीं, फकत मेरे जीने का ढर्रा आप सबसे मेल नहीं खाता। भले न खाए, इससे किसी का क्या बनता बिगड़ता है। अब तो मैं भूख के आसरे भी नहीं हूँ। भूख तो अंतड़ियां चबाती हैं, पर झूठी प्रसिद्धि का मोह तो आत्मा को कुतरता है। यहाँ पर एक क्षण भी बिताना मेरे लिए पहाड़ सा बोझिल हो गया है। जीने की ये कैसी मजबूरी है कि आज मुझे इतना बोलना पड़ा जितना मैं सारी उम्र ना बोला। जब चींटों, मकोड़ों और कीट पतंगों की आप लोग परवाह नहीं करते, मुझे भी मेरे हाल पर छोड़ दीजिए। बस इतनी सी इजाजत चाहता हूं।
फिर भी राम जाने क्यों सेठ जी सहित सभी के मन में उन बेतुकी बातों का आतंक छा गया। ऐसी नई और विचित्र बातें आज दिन तक किसी के हिये में नहीं उपजी। किसी छोटे मोटे चमत्कार का जोश नहीं होता तो निसंदेह ऐसे खरे बोल नहीं उगलता। सात दिन की मोहलत बीतने पर हजरत की सारी हेंकड़ी पेंदे में बैठ जाएगी। तब तक अपने हाल पर जिए तो जीने दो, फिर तो बस्ती के हाथों डाली नकेल के सहारे इधर या उधर कदम उठाएगा। मुस्कान के बजाय सुबकने न लगे तो बस्ती की अहमियत ही क्या। बाकी सब लोग तो अपनी अपनी खाल में दुबक गए। भीड़ के जोश का उफान ठिकाने लगा, पर सेठ जी के मगज में बेशुमार पूंजी का उन्माद उछाले भर रहा था। जब उन्होंने अतिशय विनम्र वाणी में अपने नोहरे चलकर आराम से सोने खाने की मनुहार की तो उसने उसी लहजे में मुस्कुराते हुए कहा, मेरी झोपड़ी से अधिक आराम मुझे अन्यत्र कहीं भी नहीं मिलेगा। मेरी चिंता आप मुझे ही करने दें तो आप सबका बेशी आभार मानूंगा। ये कहकर वो मंद मंद मुस्कुराने लगा। वो मुस्कुराहट तो बेजा ही तीखी थी, जो गिनती के भद्र मोतबरों को काफी असहाय लगी, मानो उनके ठाठ बाट का मखौल उड़ा रही हो। ऐसी अमिट मुस्कान तो सातों सुख वाले मायापतियों और राजा बादशाहों को भी नहीं पोसाती, पर ये दरिद्र ब्राह्मण तो कभी भी उदास या अवसन्न नजर ही नहीं आया। इसके पास ऐसी क्या अदीट शक्ति है जिसकी पुख्ता पड़ताल किए बिना किसी को भी चैन नहीं मिलेगा। आखिर बस्ती का मोहताज तो इसे होना ही पड़ेगा, आज नहीं तो सात दिन की मोहलत के उपरांत। भला बस्ती को नकार कर वो इस तरह मुस्कुराते हुए कैसे जी सकता है? इतने दिन परवाह नहीं की, इसलिए इसको इतनी अकड़ आ गई। देश का स्वामी जब तक सेठ जी की मान मर्यादा रखता है, बराबर बिठाता है। ये सेठ जी कोई मामूली बनिए थोड़े ही हैं। कई बार कमी पड़ने पर राज्य के खजाने की इज्जत रखी है, और ये कंगला अपनी गरीबी पर भी इतना मोद करता है। सातवें दिन इसकी थोथी हेकड़ी में ठोर ठोर मोचें डालनी पड़ेंगी। बेशऊर कहीं का, नोहरे में आराम से सोने की मनुहार तक नहीं मानी। बिखरती वेला प्रत्येक मानुस के हिये में ऐसी ही कुछ खुंदक थी। पांखें आने पर कीड़े को जलना ही पड़ता है। सेठ जी के मन में काफी देर तक उथल पुथल रही तो उन्होंने सांझ फूलते ही अपने बेटे को तीड़ा के पास पाटी पढ़ाकर भेजा। रटे रटाए शब्दों में उसने अरदास की, भाई जी के पहुंचने से पहले ही नोहरे में पलंग पर नया बिछौना करवा दिया है। सूने पलंग के अपसगुन होते हैं। मेरी बाई ने बहुत आदर के साथ अरज करवाई है, सो बात तो मानिए। इस पर तीड़ा की जबरन हंसी छूट गई। उजली वाणी में बोला, मैं रूठा थोड़े ही हूं कि आपसे मनुहार करवाऊं। तब उसके मुंह से दबी बात स्वतः उछल पड़ी, जब मामूली टेपों, कुम्हारों के लिए एक अपशब्द के रूप में टेपों का इस्तेमाल किया जाता है, जब मामूली टेपों को हाथों हाथ पर्चे दिए तो हमारे नौलखे हार का पता लगाने में क्या जोर पड़ता है। तीन महीनों से हवेली में मार हाय त्राय मची हुई है। तीड़ा ब्राह्मण ने बुर्राक मुस्कुराहट के साथ कहा, कितनी बार सुनने पर आपको ये विश्वास होगा कि आंखों से देखने पर ही मैंने गधे का ठिकाना बताया और भूख की परेशानी के मारे मैंने सोगरों की गिनती बताई। तमाम बस्ती में कोई भी मेरे कहने का भरोसा नहीं करता, जिसका तो मेरे पास कोई उपाय नहीं। अब ठाकुर साहब और राजा जी द्वारा अनेक प्रपंच करने पर भी चोरों का पता नहीं लगा तो मुझ गरीब बामन की क्या औकात है। सेठ जी के लाडले को जन्म से ही ऐसी घुट्टी दी हुई थी कि ऋषि मुनि, संत महात्मा और पहुंचे हुए भक्त भी जब रुपए की झंकार सुनने पर विचलित हो जाते हैं, तब इस दीवालिये बामन की क्या विसात। कोहनी तक हाथ जोड़कर शहद सी मीठी वाणी में कहने लगा, भला भगवान से दुनिया की कोई बात छिपी रह सकती है? मेरे भाई जी कॉल करने के बाद भी सपने में आगा पीछा नहीं सोचते। मैं उन्हीं का सुपुत्र हूँ, घर वालों से छिपाकर पांच सौ मोहरे नजर करूंगा। तीड़ा ने गर्दन उठाकर संज्ञा विहीन सा होकर निर्निमेष दृष्टि से उसकी ओर देखा, जैसे कुछ खोज रहा हो। जाने क्या सोचकर उसके सामने छिपे लोभ की बात चलाई। कुछ न कुछ आधार तो अवश्य मिला होगा। उसकी मुस्कान क्षण भर के लिए बुझ गई। पूछा, क्या भगवान को भी नौलखे हार और मोहरों की जरूरत पड़ती है? इस सवाल के साथ ही तीड़ा को बरबस ऐसी अचीती हंसी छूटी कि सामने वाला मानुस तोप का धमाका सुनकर भी इतना भयभीत नहीं होता। उल्टे पांव धड़कते दिल से बमुश्किल पीछे खिसकता खिसकता हवेली की दिशा में रवाना हो गया। तब मछली पर बैठा तीड़ा बामन अकेला बच गया। वो अब तक हमेशा अकेला ही रहा, पर आज पहली बार उसे अपने अकेलेपन का थोड़ा बहुत डर लगा। कभी अपने आप से संवाद करने की जरूरत ही नहीं पड़ी, पर आज संवाद किए बिना समय का दबाव हटने वाला नहीं है। उहापोह के ऐसे दलदल में वो कभी नहीं फंसा था। कुछ ही देर के पारस्परिक द्वंद्व में वो पसीना पसीना हो गया। दूसरा कोई उपाय उसे जब नजर नहीं आया तो अपने आप से पस्त होकर वो मछली पर लेट गया, लेकिन काफी देर तक नींद नहीं आई। इससे पहले तो लेटने के साथ ही वो मीठी ऊंघ की तरंगें उसकी पुतलियों में लहराने लगती थीं, पर आज तो वो टेरने पर भी पास नहीं फटकना चाहती। आखिर अपने आप से हार कबूल करके वो नींद का सुमिरन करने लगा। आजारी निद्रा आजा, आजारी निद्रा आजा, बिरछ और नदियों के बजाय तुझको सुमरने लगा हूं, आजारी निद्रा आजा।
आखिर कई बार निद्रा का निरंतर सुमिरन करने के पश्चात उसे ऐसी गहरी नींद आई कि प्रभात की बेला में चिड़ियों की चहचहाहट से भी उसकी आंख न खुली, जैसे पलकें पुतलियों से चिपक गई हों। शायद झोपड़ी के मांडनों को भी अचरज हुआ होगा कि सूर्योदय के बाद भी ऐसे मधुर मधुर खर्राटे कौन भर रहा है। ऐसा तो कभी नहीं हुआ। क्या झोपड़ी को भी सपने आते हैं? और उधर हवेली के मालिकों का मन भी डामाडोल हो रहा था कि इस बामन से ऐसी चूक क्यों कर हुई। आज से पहले तो हमेशा दो घड़ी रात रहते अपने नित्य कर्म से निवृत्त हो जाता था। जोर जोर से नदियों का सुमिरन करते हुए उसकी बोली कितनी सुहानी लगती थी। गंगा, जमुना, कृष्णा, कावेरी, गोमती, गोदावरी, नर्मदा, चंबल इत्यादि, मानो वो तमाम नदियां उसके अंतस में लहराती बह रही हों। जब इच्छा होती सेठ सेठानी अक्सर तीसरे माले की छत पर खड़े हो जाते। सोचने लगे कि आज नागा क्यों कर हुई, पोल खुलने के डर से कहीं भाग तो नहीं गया। सबको ही अपने अपने प्राणों का तो मोह होता ही है। तेरस की उजली चांदनी में पचास कदम दूर तालाब का परला किनारा साफ दिख रहा था। सेठ जी के पुरखों ने सौ सवा सौ बरस पहले पानी के अभाव में ये सार्वजनिक तालाब खुदवाया था। एक साधारण बस्ती में लंबी चौड़ी आगोर के कारण तालाब पूरा भर जाता, साल भर तक मजे में पानी टिकता। बस अध बावले बामन के हिये में सनक जचनी चाहिए। स्नान वगैरह से निपट निपटा कर कहीं तीन घड़ी रात रहते वापस न लौट गया हो। दो घड़ी दिन चढ़ने पर जब उनका धीरज चुक गया तो एक ताबेदार के साथ सेठानी और बाप बेटा तीनों ही तीड़ा बामन के ठिकाने पहुंचे। टाटी का फड़का आधा उघड़ा हुआ, मछली पर अगाध ऊंग में सोते बामन के खर्राटे बाहर सुनाई दे रहे थे। झोपड़ी का मुंह पूरब की दिशा की ओर था। सामने किसी बड़े मकान या लंबे पेड़ की ओट नहीं थी। अचानक सेठानी की नजर मछली के पास दमकती हुई एक चीज पर पड़ी। वो अत्यधिक उत्साह से तेज तेज कदम भरती दरवाजे तक पहुंची तो उल्लसित स्वर में जोर से बोली, अरे ये तो मेरा नौलखा हार जगमगा रहा है। बस फिर तो बाप बेटा दोनों ही दौड़कर भीतर जा पहुंचे। सेठ ने लपक कर हार उठाया। सेठानी की पहचान में रंच मात्र की खामी नहीं थी। हो हल्ले की भनक सुनकर तीड़ा ब्राह्मण अदेर उठ बैठा। किरणों के उजाले में आंखें टमकारते हुए बोला, आज जैसी नींद तो कभी नहीं आई। इतनी धूप चढ़ने पर भी मेरी आंख न उगड़ी। देर से ही नींद आई तो देर से ही उठना पड़ा। आपके नौ लखे हार ने ही ये आफत मचाई है। सेठ ने तो जैसे उसके बोल सुने ही नहीं। खुशी और गुस्से के स्वर में पूछा, मेरा नौलखा हार यहां कैसे पड़ा है? ये अनहोनी क्यों कर हुई? तीड़ा के होठों पर किरणों जैसा उजाला था। मुझे कुछ भी नहीं पता, बोल दिया। फिर जोर से हंसते हुए कहने लगा, ये समझ लीजिए कि तीन महीने पहले मैंने ही इसे उचकाया था।
सेठ एकदम तैश में आ गया। ये ठिठोली का मसला नहीं, मुझे उस चांडाल का नाम बताओ, मेरे दिल में आग धधक रही है, चमड़ी में नमक भरवाए बिना नहीं छोड़ूँगा। पंडित जी, नाम तो आपको आखिर बताना ही पड़ेगा। नाम मालूम हो तो बताऊँ, सच मानिए इस हार का सुराग तो आपके मुँह से ही सुना है, जाने कौन यहाँ ये नाटक कर गया। खाट से उठते ही दमकते हार में आँखें गड़ाकर बस्ती और सेठ जी के मारे नींद न आने का जाप सुनाया तो तीनों का दिल बैठ गया। कुछ क्षण तक किसी के मुँह से एक भी बोल न निकला तो सेठ ने हकलाते हुए भेद प्रकट किया। ये निद्रा तो मेरी पासवान की बेटी है, सभी जानते हैं। चार महीने पहले ही पास के गाँव में ठाठ से उसका ब्याह रचाया था। उस जैसी सीधी और समझदार लड़की खोजने पर न मिलेगी। इस बीच सेठ जी के चार पांच एक चाकर वहाँ आ धमके। उन्हें देखते ही सेठ ने गरज कर कहा, मेरा मुँह क्या देख रहे हो, गाड़ी जोतकर निद्रा के ससुराल जाओ। सेठ जी के बाकी मोल मुँह के मुँह में रह गए और घबराई हुई सी निद्रा वात चक्र की गति से झोपड़ी में घुसती हुई नजर आई। तीड़ा बामन के पांव पकड़कर जोर से चिल्लाई, अन्नदाता किसी भी तरह मुझे बचाओ, गलती तो मुझसे बहुत भारी हुई है, खूब मजबूत रही पर आखिर मेरा मन डावाडोल हो गया। कुछ देर ठहर कर आगे कहने लगी, दो घड़ी रात ढले पिछले पर्चों की सच्चाई के कारण मेरी बेचैनी बहुत बढ़ गई तो नंगे पांव आपके आसन की ओर छिपकर चुपचाप खड़ी हो गई थी। आप तो जैसे मेरे नाम की माला जपने लगे। कांपते हाथ से हार धरकर वापस घर में दुबक गई। आज पहली बार आप ही को सच्ची बात बताऊँगी। सेठानी गुस्से के मारे कांपने लगी और थूक उछालते हुए बोली, तू तो जाने कब सच्ची बात बताएगी, उससे पहले ही तेरी हाथों हाथ फारकती करवा दूँगी। फिर एक मुस्टंड चाकर की ओर देखकर कहने लगी, इस रांड का चुट्टा पकड़कर पांच सात लातें जमाओ, अपने आप सच्ची बात छिटक पड़ेगी। मुस्टंड की मंशा भांपते ही तीड़ा को पहली बार मामूली खींच चढ़ी। मुस्कान रहित रूखे स्वर में बोला, खबरदार, इस बिटिया को हाथ भी लगाया तो मैं खड़ा खड़ा सुलग जाऊँगा। इसके अलावा मेरे पास कोई दूसरा जोर नहीं है। पहले इसकी बात तो सुनो। बाप बेटे दोनों का मन जाग रहा था। वो तो बिना सुने ही निद्रा के पेट की सच्ची बात जानते थे। यदि वो सच्ची बात हवा में फैल गई तो राज्य भर में किसी को मुँह दिखाने लायक नहीं रहेंगे। राजा जी क्या दंड देंगे सो तो वो ही जाने। ये सांच तो हिंडिया में ढका रहना ही ठीक है। तिस पर सेठ तो पूरा हिसाबी था। मन ही मन सब जोड़ बाकी कर ली। इस बीच लगभग आधा गाँव तीड़ा बामन की झोपड़ी के इर्द गिर्द इकट्ठा हो गया। दिप दिप जगमगाता नौलखा हार सेठ जी के दाहिने हाथ में लटक रहा था। दूसरा कोई भी उपाय जब नजर नहीं आया तो वो गले की पूरी ताकत से तीड़ा ब्राह्मण की जय जय बोलने लगे। सो रुके ही नहीं। फिर तो कहना ही क्या था, बस्ती के लोग क्यों पीछे रहते। एक एक गले से तीन तीन गलों की जय जयकार से हवा में भंवर पड़ने लगे। तीड़ा बामन बार बार उन्हें मना करता रहा, रोकता रहा, पर जोश में चढ़ी बस्ती उसे रोकने से कब रुकती। चमत्कारों की हामी भरने वाला तो कपटी, जाली और धूर्त होता है।
ईश्वर के ऊंचे आसन तक पहुंचा बंदा ही स्वयं को छोटा करके मानता है। प्रत्यक्ष तीन तीन चमत्कार बताए तब भी इनकार कर रहा है, कीर्ति से बचना चाहता है। सेठ का बेटा तीन चार एक हालियों के साथ हवेली तक भागते भागते पहुंचा और गाड़ी दौड़ाते हुए लौटा। बैलों वाली गुणतियों में ग्यारह सौ मोहरें सलीके से धरी हुई थीं। जब सेठ ने अपने कौल मुजब नौलखा हार और मोहरें तीड़ा बामन को भेंट करने की मंशा दर्शाई तो समूचा गांव, बच्चे, बच्चियां, मुटियार, बूढ़े, बुजुर्ग और औरतें एक एक करके सब के सब जय जयकार बोलने लगे, नाचने लगे। साथ ही साथ मिरासी ढोल धमकाने लगे। तीड़ा ब्राह्मण का मुंह उतर गया, जैसे मां के इंतकाल की खबर अभी अभी आई हो। उसकी मुस्कुराहट में आंसुओं से अधिक वेदना उजागर हो रही थी। वो दुख आंसुओं में प्रकट हो जैसा था ही नहीं। उसने बार बार आग्रह किया, तब जाकर कहीं भीड़ शांत हुई। उम्र में पहली बार याचक के उन्मान हाथ जोड़ते हुए ब्राह्मण कहने लगा, पहले मेरी बात तो सुनो, फिर मर्जी हो तो मुझे भगवान मानो चाहे कोई अवतार। मुझे इनायत करने के बाद ये नौलखा हार और गुणती की मोहरें मेरी हो चुकी। मैं बहुत खुश होकर अपनी इच्छा से ये दोनों चीजें निद्रा को सौंपता हूँ। आप सभी जानते हैं कि निद्रा सेठ जी की बेटी है, तब उनकी संपत्ति में इसकी इतनी भागीदारी तो होनी चाहिए। उसकी बाजू में खड़ी निद्रा उतावली में जोर से बोली, आपने एकदम न्याय की बात कही बाप जी, इसी खातिर मुझे ये कुमत सूझी थी। मैं सामान दहेज और गहनों की हकदार हूँ, लेकिन इनके घर वाले सभी तिनके जितनी भी मेरी परवाह नहीं करते, उल्टे मुझे बुरा भला कहते हैं, दुत्कारते हैं। और एक बात और, सेठ का बेटा भी बाप की ही तरह पोशाल में पाटी पढ़ा हुआ था। निद्रा की ओर देखते हुए धीमे स्वर में फुसफुसाया, अब चुप भी कर लक्ष्मी, तीड़ा जी भगवान जो भी आदेश करेंगे वही करूंगा, ज्यादा खींचने से टूटती है। टूटने दो। फिर डबडबाई आंखों से पंडित की ओर देखते हुए निद्रा कहने लगी, बाप जी ये दोनों बाप बेटे एक ही हंडिया की ठीकरियां हैं। बस्ती के पंचों को तो जेब में रखते हैं, जेब में। मुझे भरोसा सिर्फ आपका है। नहीं बिटिया, मैं तो एक गरीब बामन हूँ, तू भरोसा करे उतनी मेरी औकात नहीं। सेठ जी के हाथ से इनायत की हुई पूंजी तुझे सौंपी सारी बस्ती के सामने। अब इसमें कुछ भी झंझट नहीं है, तू बिल्कुल चिंता मत कर। इस बार गधे वाले कुम्हार का बड़ा भाई भारी कंठ से बोला, अब ये चिंता बस्ती की है, किसी दूसरे की पंचायती यहाँ नहीं चलेगी। पर आपका आसन तो अब यहाँ भगवान से भी ऊंचा हो गया। इतनी पूंजी के लिए मोटे मोटे देवता भी मरने मारने को आमादा हो जाते हैं। पांच या ग्यारह रुपयों का बोलवा नहीं चढ़ाएं तो बुरा मान जाते हैं, और आपने तो एक तिनके की नाई ये सब कुछ त्याग दिया। फिर ईश्वर या परमेश्वर के तुर्रा तो लगा नहीं रहता, और तुर्रा कलंगी लगे हुए भगवान तो मुझे फूटी आंख नहीं सुहाते। जय बोलो तीड़ा भगवान की जय।
लोग बाग तो इतनी देर की खामोशी से उकता गए थे। इस तरह मन वांछित छूट के बाद कौन किसके पीछे रहने वाला था? मुंह और पांव भला किस दिन के लिए हैं? वैसा उल्लास और वैसी जय जयकार का उद्घोष तो रजवाड़े की स्थापना के दिन भी सुनने में नहीं आया। और दूसरी तरफ तीड़ा बामन जैसा दुखिया और लाचार मनुष्य संसार की उत्पत्ति के बाद आज दिन तक पैदा नहीं हुआ होगा। वो सोचने लगा कि अब करे तो क्या करे। न वैसी सूझबूझ थी और न वैसी समझ। जब अपने बलबूते पर भूखे मरना भी उसके वश की बात नहीं थी, तब उसके विपरीत मंशा मुजब सुख की आशा रखना कब पार पड़ती और क्यों कर पार पड़ती? यदि हीरे मोती और सोने से सुख मिलता तो उसे उपलब्ध थे ही, लेकिन झूठ की एवज में उनके लिए अपने मन को क्यों कर विचलित होने देता? ये तो बिना सोचे ही समझने की बात है। जब ये छोटी सी बात भी इनकी समझ में नहीं आती तो ऐसी अक्कल का क्या अचार डालना है? यहाँ तो बोलने पर भी कुछ हल निकलता नजर नहीं आता, तब उसके अंतस का मौन किसे सुनाई देगा? और आखिर अपने मन की बात वो दूसरों को सुनाना ही क्यों चाहता है? वो स्वयं तो प्रतिक्षण उस मौन को सुनता ही है, फिर खामोश रहने में कैसी गिरगिराहट, कैसा असमंजस। अकस्मात उस अपूर्व धमचक और जय जयकारों के घोष पर ऐसी खाम लगी कि चारों तरफ सन्नाटा पसर गया। तीड़ा ने चौंक कर इधर उधर देखा। ठिकाने के कामदार की धमकी से भीड़ चुप हो गई तो सेठ जी के पास आकर वो कहने लगा, इतनी देर कनफोड़ शोरगुल सुनने से अन्नदाता का नशा उतर गया। वो कब से हम पर आंख बबूला हो रहे हैं, बार बार गुस्से में बलबला रहे हैं कि ये पैदाइशी मंगता तीड़ा बामन कब से चमत्कार बताने लगा। ठग विद्या के लिए उसे यही ठिकाना मिला। सर पर पांच सात एक जूते बजते ही चमत्कारों की पोल खुल जाएगी। जब तक अन्नदाता अपनी आंखों से झूठ साच की पड़ताल न कर लें, वे किसी धूर्त के बहकावे में नहीं आएंगे। यदि हुजूर की मंशा मुजब चमत्कार बता दिया तो ठिकाने के चुनिंदा सोलह गांव इनायत कर दिए जाएंगे, वरना काले मुंह और नीले पांव गधे पर बिठाकर दूसरे राज्य में भगा देंगे। कौन नहीं जानता था कि झूठ और ठगाई के नाम से अन्नदाता की आंखों में अंगारे दहकते हैं। मुंह लगा खवास कब से मसाले लगा लगाकर तीनों चमत्कारों का बखान सुनाने लगा, सो चुप होने का नाम नहीं। हुजूर बार बार पूछते हैं, वो बार बार दोहराता है। तमाम लोगों के अचरज का पार नहीं रहा कि तीड़ा बामन की बुझी बुझी मुस्कुराहट वापस दमक उठी। कहने लगा, मेरे ख्याल से झूठे यश के बजाय देश निकाला बेहतर है। मुझे कोई ऐतराज नहीं। अब एक पल की ढील भी मेरे कलेजे पर करोत सी है। मेरे चमत्कारों की सच्चाई मुझसे अधिक कौन जानता है? फिर भी आप न माने तो आपकी मर्जी। इतना कहकर वो सेठ जी के रथ पर उनके पास बैठ गया। अब तो इस झूठ मूठ के यश की कलई उघड़ कर ही रहेगी। उसके होठों पर मुस्कान निरंतर बढ़ने लगी, जैसे उसकी आकांक्षा के अनुरूप संपूर्ण कामना पूरी हो गई हो। इस कोटि के सिरफिरे बंदे पैदा तो इसी दुनिया में होते हैं, पर ऐसा निराला सांचा तो विधाता ने पहली बार ही आजमाया होगा।
गधे वाले कुम्हार का बड़ा भाई भीड़ को समझाने लगा, बड़े मनुष्यों की बड़ी बातें हमारी समझ में नहीं आती। एक के बाद एक तीन चमत्कारों को हमने अपनी आंखों से देखा, फिर उन पर विश्वास क्यों न करें? हमारी अपनी सच्चाई हमारे सामने है, अन्नदाता की सच्चाई अन्नदाता जाने, हमें चुप रहने की क्या जरूरत। ढोल बजाते नाचते कूदते चलो। इस ठिकाने की बुनियाद के बाद आज दिन तक ऐसे चमत्कार सुनने में नहीं आए। बोलो जोर से, तीड़ा भगवान की जय। लोग बाग तो मानो उसके कहने की बाट देख रहे थे। जन जन की जीभ पर जैसे पांखें उघड़ आईं। हुजूर का आदेश सुनने के बाद बड़े भाई को सपने में भी ऐसी आस नहीं थी कि ये दुखिया बामन इतना निश्चिंत और ऐसा निर्भय होगा। भीड़ के जोश को भला कौन पहुंच सकता है। रथ के पास आकर दुगनी उमंग के साथ जय जयकार करने लगा। परस्पर दोनों की आंखें मिलते ही एक दूसरे की मुस्कान का मर्म किसी से छिपा नहीं रहा। मनुष्य मनुष्य की समझ में इतना भेद होता है क्या? तीड़ा बामन मन ही मन सोचने लगा। जाजम बिछी सिंगार चौकी के पाट पर ठाकुर साहब बिराजे हुए थे। जय जयकारों का अटूट उद्घोष पास आता हुआ सुनाई देने लगा। हुजूर के क्रोध का पार नहीं। कैसी गंवार रैयत से पाला पड़ा है, समझती नहीं, सुनती नहीं, पूछती नहीं और आंखें बंद करके किसी भी अनहोनी पर विश्वास कर लेती है। ऐसे अबूझ तो ढोर भी नहीं होते। आज तो इस मंगते बामन की खैर नहीं। अगले जन्म में भी चमत्कारों की सुगबुगाहट भी कर ले तो उसका नाम जानता है। मगर मायापति सेठ जी को नाराज करना भी तो ठीक नहीं। वो तो जरूरत पड़ने पर देश के स्वामी का भी काम सारते हैं। जब तब तंगी की घड़ी में ठिकाने की इज्जत बचाई है। नौलखे हार का तुक्का पार पड़ गया सो पड़ गया, लेकिन वो तो अपनी आंखों के सामने सही भेद जानने पर ही भरोसा करेंगे, जिससे कभी धोखे की गुंजाइश न रहे। अब देर ही क्या है। पर सही जानकारी के पहले दोनों को जाजम पर बिठाने से सेठ जी खुश होंगे। गढ़ की प्रोल के भीतर पहुंचने पर भी जय जयकारों का घोष धीमा नहीं पड़ा, पर हुजूर के हाथ का इशारा मिलते ही लोगों के होठ मानो चिपक गए। सेठ जी और तीड़ा ब्राह्मण प्रोल के बाहर ही रथ से उतर गए थे। तीड़ा तो एकदम गावदी था, लोक व्यवहार की बातों से पूरी तरह अनजान। पर सेठ जी तो सोलह पाटी पढ़े हुए थे, उनसे सपने में भी ऐसी चूक नहीं होती जिससे बड़े आदमी नाराज हों। कामदार के कहते ही सेठ जी के साथ साथ तीड़ा ब्राह्मण भी पाट के करीब जाजम पर बैठ गया। कुछ बोलने की खातिर सेठ जी के होठ फरफराने लगे तो हुजूर ने उतावली दर्शाते हुए कहा, मुझसे एक भी चमत्कार की बात छुपी हुई नहीं है, कुम्हार के गधे से लेकर नौलखे हार समेत। मगर तीड़ा ने एक भी चमत्कार के लिए हामी नहीं भरी। वो तो बार बार मना करता रहा, जिसकी वजह से मुझे भी वहम होता है। हर घड़ी चौकस रहे बिना इतना बड़ा ठिकाना संभालना आसान नहीं है। चींटी से लेकर हाथी सहित सबका ध्यान रखना पड़ता है। थोड़ा धीरज रखो, अभी दूध का दूध और पानी का पानी अलग थलग हो जाएगा।
तमाम गलों से एक साथ खम्मा घणी खम्मा घणी का भंवर लहराया। फिर सेठ जी पीछे रहने वाले कब थे? उनसे जाने अजाने कोई चूक होती ही नहीं थी, पर सिर फिरे बामन के होठ उसी तरह बंद रहे। गर्दन घुमाकर वो इधर उधर टोहता रहा। अचानक ये क्या तमाशा हुआ? हुजूर को उसका मिजाज बहुत बेहुदा लगा। बेचारे का राज तेज और ठिकाने से कब का साबका पड़ा। अंधे या अजान पर क्या क्रोध करना। एक लंबे खखार के बाद ढक्कन लगा चांदी का लोटा हाथ में लेकर कहने लगे, अनेक हाजिरियों के बावजूद मेरे अलावा चिड़िया के बच्चे को भी ये पता नहीं है कि इसके भीतर क्या है। हाथी, घोड़ा या ऊंट तो शायद ही हो। इतनी समझ तो जन्म दुखियारे ब्राह्मण में भी होनी चाहिए। वैसे मजेदार बात सुनाकर ठाकुर साहब डक डक करके हंसने लगे, सो काफी देर तक हंसते रहे। फिर कहने लगे, यदि ये कंगाल और मूढ़ ब्राह्मण लोटे में छिपी चीज का नाम बता दे तो सोलह गांवों का तांबा पत्र लिखवा दूंगा, वरना काला मुंह और नीले पांव करके गधे पर बख्शीश तो तैयार ही है। उसे तो कुछ जवाब देना ही नहीं था। दूसरों के ताने, तिश्नों और बदनामी का उस पर कोई असर होता नहीं था। वो तो केवल अपनी मर्जी के मुताबिक ही जीने का आदी था। न जाने क्या सोचकर उसने अपनी आंखें पूरी तरह मूंद ली। फिर भी अत्यधिक अचरज की बात कि हुजूर के कड़वे बोल सुनकर भी उसकी मुस्कान फीकी पड़ने के बजाय अधिक दमकने लगी, जैसे किसी नए सूरज की किरण उसके होठों से उदित हुई हो। ठाकुर साहब के रोष का पार नहीं रहा, मानो ठिकाने के तहत एक सौ आठ गांव एक साथ उजड़ गए हों। लेकिन लोटे का भेद उघड़े बिना तो वो अपने कौल से बंधे हुए थे। और उधर आंखें मूंदने के उपरांत तीड़ा बामन भीतर ही भीतर गरजता रहा। फिर उसके होठों से अपने आप शब्द झरने लगे, जिसका उसे भी कोई बोध नहीं था। तीड़ा, अब तो तेरे मरने के सिवा तेरी आफत टलनी नहीं, कैसे बुरे जाल में फंसा। उसके अचीते बोल सुनकर हुजूर आला एकदम चौंके, मानो कानों में ततैये के डंग चुभे हों या कोई बुरा समाचार मिला हो। एक हल्के खखार के बाद धीमे से उन्होंने फिर पूछा, क्या कहा तूने? एक बार फिर से कहना। ठाकर सा के बोल शायद उसने न सुने हो, मगर उसने तो निपट अजाने में ही वो बोल वापस दोहराए, तीड़ा, अब तो मरने के सिवा तेरी आफत मिटने वाली नहीं है, कैसे बुरे झमेले में फंसा है। वो बोल सुनते ही ठाकुर साहब राम जाने क्या सोचकर अदेर पाट पर खड़े हुए जोर जोर से कहने लगे, ये पागल बामन तो सचमुच सहदेव जी से बढ़कर साबित हुआ। तमाम अमलों से छिपाकर एक तीड़ को पकड़ा और मैंने उसको इस लोटे में डालकर ढक्कन दिया। मेरे अलावा किसी को भी इस भेद का पता नहीं है। मेरे मन में अब कोई शंका नहीं बची। प्रत्यक्ष भगवान के अलावा ऐसा चमत्कार भला कौन कर सकता है।
ये अंतिम सूत्र सुनाकर ठाकुर साहब ने अपने हाथ से लोटा औंधा किया कि उसमें से एक अधमरासा तीड़ यानी टिड्डा जाजम पर गिरते ही अचेत हो गया। हल्की सी पांख भी फड़फड़ा नहीं सका। अन्नदाता ने फिर जोर से खखार कर आदेश सुनाया, कामदार जी, अब एक पल की भी ढील मत करो। पाप का बोझ निरंतर बढ़ता ही जाएगा। सोलह गांव का तांबा पत्र इसी वक्त लिख डालो। तब तक ठिकाने के लोग, सेठ जी और मेरी प्रजा मेरे साथ जय बोलने में किसी तरह की कमी न रखें। सभी मिलकर एक साथ जय बोलो, तीड़ा भगवान की जय। ऐसी छूट मिलने पर भला कौन पीछे रहता। ठिकाने से चांदनी चौक में उस बादल फोड़ जय जयकार को सुनकर ठाकुर साहब को ऐसा मोद गुमान हुआ मानो आज ही उन्हें एक जागीर इनायत हुई हो। मगर दरिद्र ब्राह्मण की आंखें भर आईं। उसकी सूरत पर किसी अनहोने सदमे की सांवली छाया पुत गई। जस तस बड़ी मुश्किल से खड़ा होकर ठिकाने के स्वामी पर रूबरू प्रतिवाद करते हुए कहने लगा, मेरी बात का अर्थ समझने में आपसे बड़ी भूल हो गई। लोटे के भीतर छिपे तीड़ यानी टिड्डे की मुझे सपने में भी जानकारी नहीं थी। मैं तो अपनी विपदा की आंच में ही सुलग रहा था कि झूठे यश से इस छद्म जीवन के बजाय तो मरना बेहतर होगा। मुझे पुख्ता भनक पड़ गई कि मौत के बिना इस सड़ांध भरे जीवन से मुक्ति नहीं है। मैं बस्ती के नासमझ लोगों के अदीठ जाल में बुरी तरह फंस गया। न तो मुझे भगवान की बराबरी का झूठा यश चाहिए और न सोलह गांवों के बजाय एक भी खेत की बख्शीश। मुझसे अधिक सुखी मानुस दुनिया में कोई नहीं था, पर बस्ती के लोगों ने मेरा जीना हराम कर दिया। मैं जिसे सुख मानता हूँ उसमें न तो सोलह गांवों के ठिकाने से इजाफा होगा, न नौलखे हार से और न ग्यारह सौ मोहरों की दमक से उसकी आभा बढ़ेगी। मनुष्य तो अपने उजाले की जगमगाहट से ही सुहाना लगता है। उसकी कांति का आलोक बाहर के बजाय उसके भीतर है भीतर। भोला बामन मना करे भी तो करने दो, उसकी अपनी मौज है। बेचारे ने इस जीवन में सुख की चाशनी का स्वाद ही कहाँ चखा। यदि कीचड़ से सूकर ने घेवर का स्वाद लिया हो तो वो बदबूदार गंदगी में अपनी थुथनी घुसाए ही क्यों। सारी दुनिया अबूझ और अकेला यही समझदार की पूंछ। अपनी मर्जी से मान जाए तो अच्छा, वरना बस्ती मनाना जानती है, अच्छी तरह जानती है। इससे पहले बड़े बड़े दिग्गजों को मनवा कर छोड़ा है। ठाकुर साहब को तो इस अपूर्व न्याय के बदले मानो चक्रवर्ती राज्य मिल गया हो। प्रचंड देह का पूरा जोर लगाकर चीखे, बोलो रे बेलियों, तीड़ा भगवान की जय। भीड़ के अलग अलग कंठ मानो एक ही बड़ा दर्रा बन गए, जिसकी अपूर्व गर्जना से हवा उन्मथित होने लगी।
अपना रंच मात्र भी वश चलते न देखकर निरीह ब्राह्मण ने पूरे जोर से आंखें बंद कर लीं, सो वापस खुली ही नहीं। लेकिन उसे इस बात का पूरम पूर संतोष तो अवश्य हुआ कि उस मांगलिक क्षण के उपरांत झूठे यश की जय जयकारें अब दोबारा कभी नहीं सुनाई देगी। वो अपनी मौज में अपने हिसाब से जिया और लोगों की नासमझी के फलस्वरूप उसे अपनी इच्छा के विरुद्ध मनुष्य की जिंदगी छोड़नी पड़ी, मगर वही उसका अपना निर्वाण था।